Welcome to online study classes. इस lecture में हम आपके साथ mensuration का short notes का पार्ट थ्री डिस्कस करने जा रहे हैं। पार्ट वन और पार्ट टू हम ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं, चैनल्स पर उसका वीडियो अवेलेबल है। चलिए उसमें हम आपके साथ क्वाड्रिलेटरल डिस्कस कर रहे थे पार्ट टू में, वहीं पर जो है lecture समाप्त हुआ था। हमने आपको क्वाड्रिलेटरल का जो है एरिया बताया था कि क्वाड्रिलेटरल का एरिया क्या होता है, हाफ इंटू एक विकर्ण, कोई भी एक विकर्ण का लेंथ लेना है और उस पर जो है शीर्षलंब जो होगा उस शीर्षलंब का आपको सम करना है। तो उसी कड़ी में जो है चतुर्भुज में ही चलते हैं, उसका टाइप्स कितना होता है क्वाड्रिलेटरल का उसका डिस्कस करते हैं। तो समांतर चतुर्भुज से स्टार्ट करते हैं। Quadrilateral types of types of quadrilateral types of quadrilateral, चतुर्भुज का जो प्रकार है उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो जो पहला प्रकार है, पहला टाइप है, वह है समांतर, समांतर चतुर्भुज। समांतर चतुर्भुज जिसको कि बोला जाता है अंग्रेजी में पैरेललोग्राम, पैरेललोग्राम। ठीक है, समांतर चतुर्भुज में क्या होता है कि ये एक ऐसा चतुर्भुज है जिसका कि आमने सामने का भुजा का जो युग्म है वो समान होता है और समांतर भी होता है। जैसे कि एक बनाते हैं इसका डायग्राम से आप लोग समझिएगा अच्छे से। ये आपका पैरेललोग्राम होता है। इसमें क्या होता है कि आमने सामने का जो ये भुजा जो है, अगर इसको लिखते हैं ए बी सी डी, तो ए बी जो है सी डी के पैरेलल भी है और इक्वल भी है, और बी सी जो है ए डी के पैरेलल भी है और इक्वल भी है। लेकिन इसका जो है कोण यहाँ का 90 डिग्री का कोण नहीं है, यहाँ पर जो है 90 डिग्री का कोण नहीं है यहाँ पर समांतर चतुर्भुज में। अगर ये 90 डिग्री का कोण हो जाता तो क्या हो जाता, आयत हो जाता। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इसमें क्या हो रहा है कि आमने सामने का जो है, आमने सामने का जो भुजा है वो इक्वल है और समांतर है। तो यहाँ पर वो दोनों बातों को लिखते हैं कि ए बी बराबर सी डी है एंड ए बी जो है पैरेलल है सी डी के। दूसरा पॉइंट क्या है इसका, बी सी जो है वो अपने सामने वाला भुजा का इक्वल है और बी सी पैरेलल भी है सामने वाले भुजा का, B C parallel to A D और A B equal to C D and A B parallel to C D. तो ये जो है इस तरह का जो चतुर्भुज होता है उसको बोलते हैं समांतर चतुर्भुज या पैरेललोग्राम बोलते हैं।
तो इस पैरेललोग्राम का हम लोग देखेंगे कि इसका एरिया कैसे निकालते हैं। तो चलिए इस साइड को हम लोग मानते हैं बी, इसको बी मान लेते हैं, तो ये भी क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। इस साइड को ए मानते हैं तो ये भी सामने वाला क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। इस पर एक अल्टीट्यूड ड्रॉ करते हैं, एक शीर्षलंब ड्रॉ करते हैं। तो शीर्षलंब ये ड्रॉ किए और इसका हाइट मान लेते हैं एच है, स्मॉल एच जो है शीर्षलंब का हाइट है। अब देखिए इसमें क्या करेंगे हम लोग, इसका जो है एरिया निकालते हैं। सबसे पहले क्षेत्रफल, एरिया को ए से डिनोट करते हैं। तो देखिए इसका जो क्षेत्रफल होगा वो होगा कि आधार, आधार इंटू इसका जो है ऊंचाई। तो ये ऊंचाई है इसका, इसका ऊंचाई तो यही है ना, ये आधार हो गया, ये ऊंचाई हो गया। तो एरिया बराबर होता है आधार गुना ऊंचाई, आधार गुना ऊंचाई, यानी आधार क्या है, जिस भी अगर जब मान लीजिए इससे अगर जहां ड्रॉ करते इस पे परपेंडिकुलर, ठीक है, सपोज इस तरह का अगर रहता कि ये इस तरह से इस पे ड्रॉ करते तो ये आधार बन जाता। अभी चूंकि यहाँ से डी से इस पे किए हैं तो इसलिए ये जो है आपका आधार बना हुआ है। तो आधार, आधार क्या है, बी है, ए बी जो है ये आधार है, इसकी लंबाई बी है, तो आधार गुना ऊंचाई क्या है, ऊंचाई एच है, तो बी गुना एच जो है इसका एरिया हो जाएगा, क्षेत्रफल हो जाएगा। अब इसका परिमिति देखते हैं। परिमिति पेरीमीटर, परिमिति, परिमिति जो है पेरीमीटर है, पेरीमीटर क्या है, तो इसका जो बाउंड्री का जो लेंथ होता है वो आपका परिमिति होता है। तो परिमिति बराबर क्या हो जाएगा, तो ये ए बी ए बी, तो A plus B plus A plus B यानी कि क्या हो जाएगा two into A plus B. आपको रेक्टेंगल का भी पता होगा, जो आयत होता है उसका भी परिमिति यही होता है, two into A plus B, ठीक है। रेक्टेंगल में क्या होता है कि ये जो कोण होता है 90 डिग्री का होता है, चारों कोण 90 डिग्री का हो जाता है उस केसेस में। यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर क्या है, कोई जरूरी नहीं है कि ये कोण 90 डिग्री का हो, हो भी सकता है लेकिन जरूरी नहीं है कि 90 डिग्री का हो, कुछ भी एंगल हो सकता है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर एरिया का क्या होता है, आधार गुना ऊंचाई, ये आधार है ये ऊंचाई है। अगर इस पर परपेंडिकुलर रहता तो ये आधार बन जाता और ऊंचाई वो एच रहता। तो एरिया निकल गया, परिमिति निकल गया। अब इसका जो है डायगोनल पर डिस्कस करते हैं। डायगोनल को हिंदी में क्या बोलते हैं, विकर्ण बोलते हैं। तो देखिए डायगोनल इस तरह का ड्रॉ करते हैं, इसमें दो डायगोनल ड्रॉ करते हैं, एक डायगोनल ये है और दूसरा डायगोनल जो है ये। डायगोनल क्या करता है, दो जो है अपोजिट वर्टेक्स को मिलाता है। एक अपोजिट देखिए सी वर्टेक्स है, ये दोनों वर्टेक्स को मिलाए तो ये डायगोनल कहलाया। इसी को क्या बोलते हैं, डायगोनल को विकर्ण। तो यहाँ पर लिख देते हैं ये आपका विकर्ण है, विकर्ण है, अंग्रेजी में इसको बोलते हैं डायगोनल, और देखिए ये ए सी एक विकर्ण है, दूसरा विकर्ण है आपका बी डी। तो इसका जो है हम लोग जो लेंथ है उस लेंथ को भी लिखते हैं। इस लेंथ को मान लेते हैं ये लेंथ डी वन है, ए सी का जो लेंथ है डी वन और फिर बी डी का जो लेंथ है ये आपका डी टू है। तो यहाँ लिख देते हैं ए सी बराबर डी वन और बी डी बराबर जो है आपका डी टू है। ये क्या है, आपका विकर्ण है। अब देखिए विकर्ण दिया हुआ है या विकर्ण पता है हम लोगों को, तो उस केसेस में हम लोग किस तरह से विकर्ण के साथ एक रिलेशन स्टैब्लिश कर सकते हैं। तो देखिए विकर्ण के साथ एक रिलेशन क्या है, थर्ड रूल यही लिख रहे हैं, D one square plus D two square, D one का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर बराबर होता है two into A square plus B square. यहाँ डी वन और डी टू क्या है, डायगोनल है, विकर्ण है। तो डी वन का स्क्वायर फर्स्ट डायगोनल का स्क्वायर प्लस सेकेंड डायगोनल का स्क्वायर बराबर होता है two into A square plus B square. देखिए इसमें क्वेश्चन क्या आपसे पूछा जा सकता है, आपको एक डायगोनल दिया जा, दे दिया जाएगा और आपको ए मतलब कि एक साइड, ये वाला साइड और ये वाला साइड, दोनों साइड दे दिया जाएगा। आपसे दूसरा डायगोनल पूछा जा सकता है, या आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, डायगोनल दे दिया जाएगा, आपको एक साइड भी दे दिया जाएगा, दूसरा साइड का लेंथ पूछा जा सकता है। तो एकदम फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन होगा। अगर जिनको भी ये पैरेललोग्राम का, समांतर चतुर्भुज का अगर ये रिलेशन पता है कि D one square plus D two square बराबर two into A square plus B square, तो वो लोग आसानी से कर पाएंगे, मतलब आसानी से डायगोनल का लेंथ निकाल पाएंगे या साइड का, पैरेललोग्राम के साइड का लेंथ निकाल पाएंगे। चलिए इसमें और जो है देखते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट जो है फार्मूलाज है। ये mensuration देखिए बहुत बड़ा चैप्टर है, जल्दी से इसे कवर कर पाना मतलब कह सकते हैं पॉसिबल नहीं है, और सारे फार्मूलाज को याद कर पाना भी बच्चे को बहुत मुश्किल होता है, इसलिए हमने आपको इसका शॉर्ट नोट्स ही प्रोवाइड कर दिया। एमटीएस में, एमटीएस के एग्जामिनेशन में इससे बाहर नहीं जाएगा, इसलिए आप लोग अगर सारे फार्मूलाज को अच्छे से देख लीजिए, आप जो है सारे क्वेश्चन आसानी से कर पाएंगे। अगर देखिए इसका एरिया निकालते हैं और दूसरे तरीके से एरिया उस केसेस में निकालते, ये निकालते हैं कि अगर जहां ए बी और इसका डायगोनल का अगर लेंथ दिया हुआ रहे तो उस केसेस में हम लोग एरिया कैसे निकालेंगे। ठीक है, ए और बी जो है अगल बगल का भुजा है, एडजेसेंट भुजा है, ये भुजा और ये भुजा अगर दे दिया है और दोनों भुजाओं का छोरों को मिलाने वाला जो है एक विकर्ण दिया हुआ है, विकर्ण की लंबाई दिया हुआ है डी, तो उस केसेस में एरिया क्या होगा। देखिए इस तरह का हम डायग्राम बना रहे हैं, ये आपका पैरेललोग्राम है और ये आपको दे दिया है, मान लीजिए ये बी माने हैं तो बी दे दिया है और ये आपको ए दिया हुआ है और आपको जो है ये दे दिया है, डायगोनल का लेंथ दिया हो रहा था डी, तो उस केसेस में एरिया क्या निकालिए, कैसे निकालिएगा इस पैरेललोग्राम का। तो चूंकि देखिए आ, हमें जो है अगर इस फार्मूला को इस्तेमाल करते हैं एरिया निकालने के लिए तो हमें हाइट पता होना चाहिए तभी हम निकाल सकते हैं, क्योंकि बेस इंटू हाइट हो रहा है। तो हाइट अगर नहीं दिया हुआ है, अब जो है देखिए दो साइड दे दिया और डायगोनल दे दिया है, तो क्या हम लोग निकाल सकते हैं एरिया? तो हाँ निकाल सकते हैं। उसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, हीरोन फार्मूला का इस्तेमाल करते हैं। तो एरिया बराबर हो जाता है अंडर एरिया बराबर two into S into S minus A into S minus B into S minus D. देखिए अगर इस टू को हटा दिया जाए, अभी इस टू को हटा देते हैं तो देखिए ये एक त्रिभुज बन रहा है, और इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए हम लोग जानते हैं हीरोन फार्मूला लगाते हैं, डिस्कस किए थे फर्स्ट lecture में। तो इसमें देखिए क्या होगा, S into S minus A, S minus B, S minus D. अब देखिए दो इस तरह का त्रिभुज बन रहा है, एक त्रिभुज तो इधर है, एक त्रिभुज और इधर भी है, तो दो त्रिभुज बन रहा है, इसलिए जो है टू से कर दिए मल्टीप्लाई। तो एरिया बराबर two into under root S into S minus A, S minus B, S minus D. तो इसको जो है आप लोग अच्छे से याद रख लीजिएगा, बस इतना ही इसमें जानना है मुख्य रूप से। उसके बाद चलते हैं हम लोग आयत भी डिस्कस करते हैं आपके साथ। सेकेंड है आयत। आयत को बोलते हैं इंग्लिश में रेक्टेंगल। आयत में देखिए क्या होता है कि ये एक ऐसा समांतर चतुर्भुज है जिसका आमने सामने का जो भुजा है वो बराबर है और समांतर भी है, और हर एक कोण जो है क्या होता है नब्बे डिग्री का। तो ये भी एक समांतर चतुर्भुज है। मतलब आपको जिसमें समांतर चतुर्भुज अभी बता रहे थे तो उसमें हमने आपको कहा था कि अगर देखिए समांतर चतुर्भुज में इस तरह का था, इस, इस तरह से टिल्टेड था, तो मैंने आपको बताया था अगर ये इसका जो है समांतर चतुर्भुज में ये कोण जो है जरूरी नहीं कि नाइन्टी डिग्री हो जाए, लेकिन रेक्टेंगल में है कि ये वाला जो कोण होगा, मतलब ये वाला जो कोण होगा ये नब्बे डिग्री का होगा तभी। तो कह सकते हैं क्या कि जो आयत है वो आपका पैरेललोग्राम बन सकता है। आयत जो है, आयत तो एक स्पेशल केस हो गया ना, पैरेललोग्राम का एक स्पेशल केस आयत है, नहीं है। लेकिन क्या हर एक आयत जो है पैरेललोग्राम बन सकता है क्या? नहीं बन सकता है, क्योंकि आयत के साथ ये बाउंड्री है कि 90 डिग्री का कोण यहाँ का होगा तभी वो आयत होगा। अगर 90 डिग्री का कोण यहाँ पर नहीं होता है तो वो आयत नहीं बन सकता है। लेकिन पैरेललोग्राम के यहाँ इस कोण पर कोई भी बाउंड्री नहीं है, ये कोण जो है कुछ भी हो सकता है, 60 डिग्री, 70 डिग्री, 80 डिग्री या 90 डिग्री भी हो सकता है। तो इसलिए जो है हर एक जो है पैरेललोग्राम जो है वो आयत बन सकता है, लेकिन हर एक आयत जो है आपका पैरेललोग्राम नहीं बन सकता है, क्योंकि आयत होने के लिए आपको जो है यहाँ का कोण 90 डिग्री का होना चाहिए। तो इसमें जो है इसका डायग्राम बनाते हैं।
ये आपका आयत है, ठीक है, रेक्टेंगल है। इसका हर एक कोण जो है 90 डिग्री का है, ए बी सी डी। आमने सामने का जो भुजा है ये बराबर है और पैरेलल भी है। ये दोनों आमने सामने का जो भुजा है बराबर है और पैरेलल भी है। तो पहला तो इसका यही प्रॉपर्टी हो गया कि इसमें क्या क्या प्रॉपर्टी आया सामने देखने के लिए मिला। पहला प्रॉपर्टी ये था कि जो ए बी है वो इक्वल टू सी डी है एंड ए बी जो है पैरेलल टू सी डी है। दूसरा है कि जो ए डी है वो इक्वल टू बी सी है एंड ए डी जो है पैरेलल टू बी सी है। ये दोनों प्रॉपर्टी तो फुलफिल होना चाहिए। तीसरा है रेक्टेंगल में, देखिए यही प्रॉपर्टी जो है पैरेललोग्राम में भी था, यही जो है रेक्टेंगल में भी है। लेकिन तीसरा एक नेसेसरी कंडीशन है रेक्टेंगल में कि जो एंगल है, एंगल ए बराबर एंगल बी बराबर एंगल सी बराबर angle D equal to 90 degree, मतलब हर एक जो कोण है वो 90 डिग्री का होना चाहिए। तो अब देखिए अगर ये वाला अगर रेक्टेंगल है, देखिए इस तरह का अगर एक पैरेललोग्राम बना देते हैं और ये एंगल 60 डिग्री रख लेते हैं, फिर एक और पैरेललोग्राम हम बना रहे हैं और ये एंगल जो है हम 80 डिग्री रख रहे हैं, तो क्या ये 60 डिग्री वाला पैरेललोग्राम रेक्टेंगल हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है, ये रेक्टेंगल नहीं हो सकता है। लेकिन अगर इसी तरह का एक पैरेललोग्राम जो है अगर इसका कोण 90 डिग्री हो जाए तो क्या ये पैरेललोग्राम रेक्टेंगल बन गया क्या? हाँ बन गया। इसका मतलब है कि पैरेललोग्राम जो है इस स्पेशल पैरेललोग्राम, ये इस तरह का एक स्पेशल पैरेललोग्राम है जो कि रेक्टेंगल के तरह बिहेव करने लगेगा, क्योंकि इसका एक कोण जो है, यहाँ का जो कोण है सारा कोण जो है 90 डिग्री का हो गया। तो सारा पैरेललोग्राम, ये वाला पैरेललोग्राम तो रेक्टेंगल नहीं बना, ये वाला पैरेललोग्राम तो रेक्टेंगल नहीं बना। इसका मतलब ये तो कह सकते हैं ना आसानी से कि सारा पैरेललोग्राम जो है रेक्टेंगल नहीं है, वो बस मात्र एक ही ऐसा वो पैरेललोग्राम है जिसका कि सारा कोण 90 डिग्री का है, वही पैरेललोग्राम रेक्टेंगल है। लेकिन रेक्टेंगल, जितना भी रेक्टेंगल होगा वो सारा रेक्टेंगल तो पैरेललोग्राम बनेगा। देखिए क्या लिख रहे हैं, यहाँ लिख देते हैं, जो ऑल जो है रेक्टेंगल, जितना भी रेक्टेंगल है वो सारा जो है पैरेललोग्राम बन जाएगा। ये सारा जो है पैरेललोग्राम, पैरेललोग्राम बनेगा। लेकिन क्या सारा पैरेललोग्राम रेक्टेंगल बन रहा है क्या? ये वाला पैरेललोग्राम रेक्टेंगल है क्या? नहीं है। तो यहां लिख सकते हैं कि ऑल रेक्ट, ऑल पैरेललोग्राम, ये सही है, और पैरेललोग्राम rectangle, all parallelogram rectangle होगा तो यहाँ पर होगा नहीं। ऑल पैरेललोग्राम जो है सारा, ये इस तरह का पैरेललोग्राम रेक्टेंगल नहीं है, इस तरह का पैरेललोग्राम रेक्टेंगल नहीं है, तो ऑल पैरेललोग्राम जो है रेक्टेंगल नहीं होगा, लेकिन ऑल जो रेक्टेंगल है वो पैरेललोग्राम होगा। तो इसलिए जो है यहाँ पर जब डिफिनेशन हम लोग लिखते हैं तो इस तरह का डिफिनेशन लिखते हैं कि ऐसा समांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज इसको कह के ही डिनोट करते हैं आयत को, क्योंकि ये अंडरस्टूड है कि जितना भी आयत होगा वह समांतर चतुर्भुज तो होगा ही, पैरेललोग्राम तो होगा ही। लिखते हैं ऐसा सम-, समांतर चतुर्भुज जिसके आमने सामने की भुजा, आमने सामने की भुजा बराबर हो, समांतर हो तथा प्रत्येक कोण 90 डिग्री का हो, तो उसे हम लोग रेक्टेंगल कहते हैं, उसे ही आयत कहते हैं। चलिए समझ में आ गया होगा आप लोगों को। तो आयत का जो विकर्ण होता है, आयत का जो डायगोनल होता है, ये डायगोनल देखिए, ये जो डायगोनल होता है इसमें मिलाइए, सॉरी ये जो है डायगोनल थोड़ा सा ड्रॉ करने में वो हो गया, आप लोग समझ सकते हैं, ये दोनों को मिला दीजिएगा। तो ये जो डायगोनल होता है आयत का, तो इस डायगोनल, ये दोनों डायगोनल जो है आपस में बराबर होता है, ये भी डी होता है और ये भी डी होता है। तो आयत का जो डायगोनल होता है वो क्या होता है, बराबर होता है और एक दूसरे को जो है समद्विभाजित करता है, बाइसेक्ट करता है, समद्विभाजित करता है, दो भाग में डिवाइड करता है। तो पहला क्या लिखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे पहला पॉइंट लिखते हैं कि जो आयत होता है उसका जो डायगोनल होता है डी वन बराबर डी टू बराबर डी, मतलब डायगोनल जो है बराबर होता है, दोनों डायगोनल बराबर होता है। दूसरा क्या है इसमें, इसमें है कि जो दोनों डायगोनल है वो बाइसेक्ट ईच अदर करता है, बाइसेक्ट करता है, बाइसेक्ट ईच अदर, मतलब एक दूसरे को समान भागों में डिवाइड करता है। मतलब ये वाला भाग इस भाग के बराबर होगा, इस वाला भाग ये भाग को, तो ये समद्विभाजित किया, हमने दो भागों में विभाजित कर दिया। तो डायगोनल क्या होता है, दोनों डायगोनल बराबर होगा, ए सी बराबर ए सी बराबर बी डी, दोनों डायगोनल बराबर होगा। दूसरा, दोनों डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करेगा। अगर इस पॉइंट पर दोनों कट कर रहा है तो ये जो ओ डी बराबर ओ बी होगा और ओ ए बराबर ओ सी होगा। तो ये भी लिख देते हैं यहाँ पे कि ओ ए बराबर ओ सी एंड ओ डी बराबर, अ, ओ बी होगा। तो ये हुआ कि मतलब बाइसेक्ट ईच अदर कर रहा है, मतलब समद्विभाजित कर रहा है, समद्विभाजित करता है। ठीक है, ये क्लियर हो गया होगा। अब इसका एरिया देखते हैं कि इसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे रेक्टेंगल का। तो रेक्टेंगल का जो क्षेत्रफल होता है आप लोगों को पता है, एरिया बराबर क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई, लंबाई गुना चौड़ाई।
तो लंबाई कितना है, इसका लंबाई मान लेते हैं, यहाँ पे हम लोग एल मान लेते हैं, चौड़ाई को बी मानते हैं, तो एल गुना बी हो जाएगा। अब इसका तीसरा है कि डायगोनल, डायगोनल चूंकि इक्वल है, हम लोग जानते हैं रेक्टेंगल का जो डायगोनल होता है वो बराबर होता है, बराबर ए सी बराबर बी डी। तो इसका लेंथ कैसे निकालेंगे, चूंकि देखिए ये ए, यह जो है एक देखा जाए तो ए बी सी जो है ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, तो पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं। पाइथागोरस थ्योरम से ए सी का लेंथ निकाल सकते हैं, ये डी का लेंथ निकाल सकते हैं। तो डी बराबर क्या हो जाएगा, L square plus B square, under root L square plus B square. तो ये डायगोनल का लेंथ निकल गया। अब चलते हैं निकालते हैं इसका पेरीमीटर। तो परिमिति क्या होगा आयत का, तो आयत का परिमिति होगा पी बराबर टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। कैसे, देखिए यहाँ पर ये एल है तो ये भी एल होगा, ये बी है तो ये भी ब्रेथ होगा, तो B plus L plus B plus L, तो क्या हो जाएगा two into L plus B. तो ये टोटल जो है आय-, आयत के बारे में आप लोगों को मेन मेन पॉइंट जानना है। क्या क्या पॉइंट है आयत के बारे, आयत के बारे में कि जो आयत का जो डायगोनल होता है वो बराबर होता है, विकर्ण बराबर होता है, एक दूसरे को समद्विभाजित करता है, लंब इसका जो क्षेत्रफल है वो लंबाई गुना चौड़ाई होता है, डायगोनल का लेंथ होता है under root L square plus B square, परिमिति होता है पी बराबर two into L plus B. तो इतना जो है आपको याद रखना है आयत के बारे में। चलिए नेक्स्ट वर्ग देखते हैं। नेक्स्ट है वर्ग, थर्ड नंबर है वर्ग, स्क्वायर इसको बोलते हैं इंग्लिश में। कि वर्ग में क्या होता है कि इसमें जो एक ऐसा, ये भी एक समांतर चतुर्भुज है, ये भी एक पैरेललोग्राम है, एक ऐसा पैरेललोग्राम है जिसकी सभी भुजाएं जो है आपस में बराबर है, यानी सारा भुजा आपस में बराबर होता है और प्रत्येक कोण जो है नब्बे डिग्री का होता है, ठीक है। और वर्ग का जो विकर्ण होता है, जो डायगोनल होता है, वो बराबर होता है और नब्बे डिग्री पर एक दूसरे को विभाजित करता है, नब्बे डिग्री पर एक दूसरे को विभाजित करता है। तो चलिए इस इन बातों को लिखते हैं। पहले इसका एक डायग्राम बनाते हैं वर्ग का। ये आपका वर्ग है। वर्ग का क्या बोले कि एक ऐसा समांतर चतुर्भुज है जिसका सभी भुजा आपस में बराबर होता है। तो देखिए सारे भुजा को हम लोग बराबर कर दिए, एक ही लाइन से डिनोट किए, मतलब सारे भुजा बराबर है। अगर ये ए है तो ये भी आपका ए होगा, ए होगा और ये होगा, और सारा भुजा बराबर हो गया। और प्रत्येक कोण क्या होगा, प्रत्येक कोण जो है आपका नब्बे डिग्री का कोण होगा, प्रत्येक कोण जो है नब्बे डिग्री का कोण होगा। तो ये आपका वर्ग है। एक ऐसा समांतर चतुर्भुज जिसकी सभी भुजाएं आपस में बराबर हो और प्रत्येक कोण अगर नब्बे डिग्री का हो तो वह वर्ग कहलाता है। तो वर्ग के लिए देखिए अभी हम ए बी सी डी लिखते हैं और इसमें लिखते हैं वो दोनों पॉइंट को कि ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर डी ए, ये सब आपस में बराबर है और ए के इक्वल है। दूसरा इसमें पॉइंट लिखते हैं कि A B parallel to C D है और and B C parallel to D A है। ये दो बातों को याद रखिएगा। अब देखिए इसमें क्या है, विकर्ण खींचते हैं, डायगोनल खींचते हैं, तो ये डायगोनल ये खींच दिए यहाँ से और दूसरा डायगोनल जो है यहाँ से खींचे, ये दो डायगोनल खींचे। अब इन दोनों डायगोनल के साथ एक बात को याद रखिएगा कि ये दोनों डायगोनल एक दूसरे को समद्विभाजित तो करता है। समद्विभाजित का मतलब क्या हुआ, बाइसेक्ट करना। बाइसेक्ट करना मतलब क्या हुआ कि ये वाला पार्ट जो है इस पार्ट के इक्वल होगा और ये वाला पार्ट जो है इस पार्ट के इक्वल होगा। ये होता है समद्विभाजित करने का मतलब। अब ये जो समद्विभाजित करता है ये 90 डिग्री के कोण पर समद्विभाजित करता है, मतलब ये वाला कोण 90 डिग्री होगा, ये वाला भी कोण 90 डिग्री हो, तो ऑटोमेटिकली ये वाला भी कोण 90 डिग्री हो जाएगा और ये वाला भी कोण 90 डिग्री हो जाएगा। तो 90 डिग्री के कोण पर ये समद्विभाजित करता है। तो इस चीज को आप लोग याद रखिएगा कि ये वर्ग का जो विकर्ण है ये लंबाई बराबर होता है, यानी कहने का मतलब ए सी बराबर बी डी होता है, ए सी बराबर बी डी होता है। अब देखिए ए सी बराबर बी डी है और इसको कह रहा है कि समद्विभाजित करता है, यानी दो भाग में बांटता है। अब इसका लेंथ जब बराबर है, ये वाला लेंथ और ये वाला लेंथ दोनों जब बराबर है, जब इसको दो पार्ट में बटेगा तो इक्वल पार्ट में दोनों बट जाएगा, मतलब इक्वल पार्ट में बटेगा तो इसका आधा ये हो जाएगा, मतलब दोनों बराबर है। तो उसी तरह ये दोनों भी इक्वल पार्ट में डिवाइड होगा। अगर मान लीजिए ये दस होता तो क्या होता, पाँच पाँच में बढ़ता। अगर ये चूंकि ये दस है तो चूंकि डायगोनल दोनों बराबर है तो ये भी दस होगा। जब ये भी बटेगा तो क्या होगा, पाँच पाँच पार्ट में, पाँच पाँच में डिवाइड होगा। तो देखिए ये भी पाँच हो गया, ये भी पाँच हो गया, ये भी पाँच हो गया, ये भी पाँच हो गया। इसका मतलब है कि सारा जो है पाँच पाँच सेंटीमीटर का हो गया। तो इसका मतलब है कि ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी बराबर ओ डी, इसका मतलब सारा जो है इक्वल होगा। ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी बराबर ओ डी होगा। तो इस चीज का भी एक रिजल्ट मिलता है हमें यहाँ से। लेकिन आपको याद क्या रखना है, अभी ए सी बराबर बी डी होगा, तो ये डायगोनल मान लेते हैं ये डी है, मतलब दोनों डायगोनल बराबर है। दोनों डायगोनल, डायगोनल को जो है नब्बे डिग्री का कोण यहाँ पे बनता है। ये जब डिवाइड करता है, बाइसेक्ट करता है तो नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो यहाँ लिख लेते हैं कि नब्बे डिग्री पर समद्विभाजित करता है, समद्विभाजित करता है।
तो 90 डिग्री के कोण पर समद्विभाजित मतलब बाइसेक्ट यहाँ लिख देते हैं इंग्लिश के बच्चों के लिए। तो ये 90 डिग्री पर समद्विभाजित करता है, इस चीज को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अब जो है इसका एरिया देखते हैं। सबसे पहले इसका क्षेत्रफल देखते हैं। वर्ग का क्षेत्रफल एरिया बराबर क्या होता है, तो भुजा स्क्वायर साइड स्क्वायर। तो भुजा स्क्वायर कीजिएगा तो क्या होगा, ये वाला जो है ए है तो ए स्क्वायर हो जाएगा, भुजा स्क्वायर मतलब ए स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए ये ए स्क्वायर हो जाएगा, या फिर आप लोग लिख सकते हैं क्या इसको डी स्क्वायर बाय टू या पी स्क्वायर बाय सिक्सटीन। तो ये इतने तरह से एरिया को डिनोट किया जा सकता है वर्ग का। आप लोग या तो पी क्या है, यहाँ पेरीमीटर है, डी है डायगोनल, तो या तो इसको डी स्क्वायर बाय टू या पी स्क्वायर बाय सिक्सटीन या ए स्क्वायर। तो इस केसेस में क्या हो जाएगा, अगर आपको डायगोनल दिया रहे और आपसे पूछा जाएगा कि एरिया क्या होगा तो डी स्क्वायर बाय टू कर दीजिएगा। अगर आपको परिमिति दिया रहे और आपसे पूछा जाएगा कि एरिया क्या होगा तो पी स्क्वायर बाय सिक्सटीन होगा। तो इस तरह से इसका अलग अलग फॉर्मेट में कन्वर्सन है। अभी जो है हम आपको शॉर्ट ट्रिक केवल बता रहे हैं, शॉर्ट मेथड बता रहे हैं, इसलिए हम जो है इसका कहाँ से इसका प्रूफ है ये सारा प्रूफ नहीं डिस्कस कर पाएंगे अभी, क्योंकि समय का अभाव है। चलिए बाद में डिस्कस करेंगे जब सीजीएल के लिए पढ़ाएंगे। तो, तो ये क्या हो, भुजा स्क्वायर होगा, क्या क्या है, ए स्क्वायर या डी स्क्वायर बाय टू बराबर पी स्क्वायर बाय सिक्सटीन। तो ये एरिया का अलग अलग फॉर्मेट में फॉर्मूला है, इसको आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। दूसरा इसमें देखते हैं विकर्ण का लेंथ जो है डी बराबर क्या होगा, डी विकर्ण है तो बराबर ए सी बराबर बी डी, ये विकर्ण ही है। तो ये क्या होगा, तो देखिए अगर इस ट्रायंगल को लेते हैं ए बी सी को, तो ये आपका डी है, यही तो लेंथ है, ये निकालना है। तो क्या होगा, डी बराबर under root A square plus A square यानी टू ए स्क्वायर यानी two root two A, root two A जो है ये आपका जो है विकर्ण का लेंथ मिल जाएगा। अब देखिए अगर डी को जो है परिमिति के फॉर्म में अगर लिखना होगा तो पी बटे टू रूट टू। इसका परिमिति क्या होता है, बार बार परिमिति का इस्तेमाल हो रहा है तो इसका परिमिति जान लेते हैं। तो चारों भुजाओं का योग कर दीजिए, ये आपका परिमिति हो जाता है। तो परिमिति, परिमिति को पी से डिनोट करते हैं, पेरीमीटर को फोर ए होगा। परिमिति क्या होगा इसका, फोर ए होगा। तो फोर ए है तो यहाँ पर देखिए अगर इसको फोर ए अगर इसमें पुट कर दिया जाए तो यहाँ पर देखिए आपको डायगोनल मिल जाएगा, एग्जैक्टली आपको जितना डायगोनल होगा वो डायगोनल आपको मिल जाएगा। तो डायगोनल जो है पी बटे टू रूट टू इस फॉर्म में भी याद रख सकते हैं, या परिमिति जो है पी बराबर फोर ए होता है, विकर्ण जो है रूट टू ए के फॉर्म में याद रख सकते हैं। इसमें ज़्यादातर जो क्वेश्चन आता है वो आपका एरिया से रिलेटेड आता है, मतलब आपका एरिया पूछा जाता है उसमें, तो एरिया से रिलेटेड रहेगा, आपको परिमिति दे दिया जाएगा, आपसे पूछा जाएगा एरिया क्या होता है, तो आपसे मतलब मेनली रूप से ये चेक करेगा कि आपको पी स्क्वायर बाय सिक्सटीन आता है, यानी कितना फास्ट कर सकते हैं। ऐसे परिमिति, परिमिति दिया हुआ है तो आप उससे क्या कर सकते हैं, पी बाय फोर करके ए निकाल लीजिएगा, फिर ए से जो है आप लोग ए स्क्वायर करके एरिया निकाल सकते हैं, या डायरेक्टली आप क्या करेंगे P square by sixteen, P square divided by sixteen करके निकाल लीजिएगा। डायगोनल के केसेस में क्या होगा, अगर आपको डायगोनल दिया हुआ है तो उससे भी आप क्या कर सकते हैं, diagonal divided by root two कीजिएगा तो ए निकल जाएगा, फिर ए स्क्वायर कीजिएगा तो आपको एरिया मिल जाएगा। तो या फिर आप लोग क्या कर सकते हैं, डी स्क्वायर बाय टू करके आप लोग निकाल सकते हैं। Directly D square by two कीजिएगा तो आपको वर्ग का क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो ये काफ़ी आसान फार्मूलेज हैं, आसान प्रूफ भी है। देखिए डी बराबर रूट टू ए है, दोनों साइड स्क्वायर कर दीजिए तो ये क्या हो जाएगा, डी स्क्वायर यहाँ पे अगर टू ए स्क्वायर होगा ना, तो ए स्क्वायर ही तो क्षेत्रफल है, तो ये इस टू को नीचे कर दीजिए तो डी स्क्वायर बाई टू बराबर ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर क्या है, एरिया है, तो डी स्क्वायर बाई टू वहीं से आया हुआ है। तो बहुत आसान प्रूफ है। उसी तरह यहाँ पर भी देखिए पी स्क्वायर बराबर सिक्सटीन ए स्क्वायर होगा, तो ए स्क्वायर जो है क्षेत्रफल है, तो P square divided by sixteen कर दीजिएगा तो यहाँ पर ए स्क्वायर बच जाएगा, तो ए स्क्वायर ही क्षेत्रफल है। तो बहुत आसान प्रूफ है, आप प्रूफ भी याद रख सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको डायरेक्टली याद रखते हैं तो आपको काम आएगा, वहाँ पर समय मतलब बचत कर सकते हैं, पाँच दस सेकंड बीस सेकंड आपका बचत होगा। चलिए इसमें जो है बस इतना ही जानना है आपको वर्ग के बारे में। फिर नेक्स्ट जो है देखते हैं रोम्बस के बारे में, रोम्बस के बारे में डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट है रोम्बस, फोर्थ नंबर है रोम्बस। रोम्बस को बोलते हैं सम चतुर्भुज, नाम में ही है सम चतुर्भुज। तो सम चतुर्भुज का क्या होगा कि सब भुजा जो है समान होगा सम चतुर्भुज में। तो ये देखिए रोम्बस इस तरह का होता है, इसमें क्या होता है कि सारा भुजा समान है, मतलब ये भुजा, ये भुजा, ये भुजा, ये भुजा, ये सारे भुजा जो है समान है, ठीक है। तो इसको ए लिखते हैं तो ये भी ए होगा, ए होगा, ए होगा, सारा भुजा समान है, ए बी सी डी। तो इसमें लिख देते हैं ये दो पॉइंट को पहले कि जो ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर डी ए है, तो ये आपका इक्वल टू ए है, मतलब आपस में सारा बराबर है। देखिए स्क्वायर और रोम्बस में बस अंतर ये है कि जो स्क्वायर होता है उसका यहाँ पर 90 डिग्री का कोण होता है, लेकिन रोम्बस में जो है ये कोण कुछ भी हो सकता है, 90 डिग्री भी हो सकता है, लेकिन और भी कुछ हो सकता है। तो इसलिए जो है आप लोग यहाँ पर कोई ज़रूरी नहीं है कि यहाँ 90 डिग्री हो रोम्बस में, तो इसलिए ये रोम्बस है। अगर ये कोण 90 डिग्री हो जाता तो यही रोम्बस जो है स्क्वायर बन जाता। तो यही अंतर है दोनों में।
और बाकी इसके जो डायगनल्स होते हैं, देखिए स्क्वायर में जो डायगनल थे वो बराबर थे, लेकिन जो रोम्बस है उसमें ये डायगनल अलग अलग होगा। तो ये डी वन है और ये डी टू है, दोनों डायगनल अलग अलग होगा। लेकिन इसके साथ ये खासियत ये रहेगा कि ये दोनों डायगनल, देखिए स्क्वायर के केस में दोनों डायगनल समद्विभाजित हो रहे थे, तो यहाँ पर भी समद्विभाजित होगा और 90 डिग्री का कोण बन रहा था तो यहाँ पर भी 90 डिग्री का कोण बनेगा। तो ये जो विकर्ण है यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बनेगा, लेकिन ये दोनों डायगोनल का लेंथ अलग होगा, यानी कि ए सी, ए सी जो है और B D, A C equal to D one है और B C equal to D two है, तो ये दोनों आपस में बराबर नहीं होंगे रोम्बस के केस में, अलग हो सकते हैं और बराबर भी हो सकते हैं। अगर ये रोम्बस जो है अगर स्क्वायर बनता है तब D one equal to D two हो जाएगा, तो फिर वो स्क्वायर बन ही गया ना। ऐसे नहीं तो रोम्बस में क्या होगा डी वन और डी टू जो है अलग अलग होगा उसमें। तो इसका एरिया निकालते हैं, इसका एरिया क्या होगा, तो एरिया होगा half into D one into D two, half into product of diagonal, यानी दोनों डायगोनल को गुना कर दीजिएगा तो आपको इसका एरिया मिल जाएगा। दूसरा है कि इसका एरिया निकालने का फर्स्ट ये है, दूसरा है कि एरिया बराबर, अ, इसी को लिख सकते हैं आप लोग हाफ इंटू, अच्छा ये एरिया नहीं है, ये स्मॉल साइड लिख देते हैं, ये, ये तो हम लोग स्मॉल साइड माने हैं, ये साइड माने हैं, तो ये साइड बराबर क्या होगा, अगर इस साइड को निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, तो देखिए ये आपका डी वन है, ये आपका डी टू है, तो यहाँ से हम लोग इसका निकाल सकते हैं कि साइड बराबर होगा half into half under root D one का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर, ये जो है इसका आपको ये साइड होगा। और फोर्थ है, थर्ड है इसका, थर्ड में लिखते हैं कि पेरीमीटर जो होगा वो होगा फोर ए, पेरीमीटर तो दिख ही रहा है, A plus A plus A plus A, perimeter बराबर फोर ए होगा। तो यहाँ से हम लोग ये देख सकते हैं, इस टू ए को इधर कर देते हैं और इसको स्क्वायर कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, फोर्थ बन जाएगा, फोर ए स्क्वायर बराबर हो जाएगा डी वन का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर। तो ये जो है चार रूल है इसमें, मुख्य रूप से आपको याद रखना है। क्या क्या याद रखना है, रोम्बस में जो है क्या होता है कि दोनों डायगोनल बराबर नहीं होते हैं, एरिया बराबर क्या होता है half into product of diagonal, दोनों डायगोनल का गुना कर दीजिएगा। और अगर जहां आपको साइड निकालना है रोम्बस का एक साइड निकालना है ए, तो half in half under root D one का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर, और पी बराबर पेरीमीटर बराबर फोर ए होगा। और ये देखिए इसको इधर कर दिए तो टू ए हो गया ना, दोनों को स्क्वायर कर दिए तो टू ए हो जाएगा फोर ए स्क्वायर बराबर D one square plus D two square. अब देखिए एक ट्रिपीजियम बचा हुआ है इसमें, ट्रिपीजियम जो है अगले lecture में डिस्कस करेंगे। देखिए ट्रिपीजियम में क्या होता है कि एक ऐसा मतलब वो चतुर्भुज है जिसका आमने सामने के भुजा का सिर्फ एक ही जोड़ा जो है पैरेलल रहता है, समांतर रहता है, बाकी दूसरा जो है नहीं रहता है। तो इस तरह का एक फिगर बनता है, ठीक है।
इस तरह का फिगर है, ये ट्रिपीजियम होता है, समलंब जिसको चतुर्भुज बोलते हैं, वो हम नेक्स्ट lecture में डिस्कस करेंगे आपके साथ, उसका सर्कल भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। आपको ये lecture कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगर आपको ये lecture अच्छा लगा तो आप लोग चैनल्स को subscribe कीजिए, इस lecture को।